ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा सबदा नमस्तुते। जय मां जय मां जय मां। मेरे भाई और मेरी बहनों, चमत्कारिक समाधान में आपका स्वागत है। आज आपके सामने एक इतना बढ़िया उपाय रखूंगा, ये आजमाया हुआ उपाय है। आपने करना क्या है? अगर आपको लगता है कि एक छोटी सी इलायची, आपको लगता है कि सिर्फ आप चाय में डालकर इसको चाय पीते हैं या मसाले में इस्तेमाल करते हैं, आज मैं आपको छोटी इलायची से कुछ ऐसी जानकारी दूंगा कि जिससे आपके घर का वातावरण अगर आपको लग रहा है कि बहुत ही ज्यादा तनावपूर्ण है, पैसा आता है बीमारी में चला जाता है, तो उससे मुक्ति के मैं आपको पांच उपाय आज बता रहा हूं इलायची के। अब आपने करना क्या है समझ लीजिए। आपने शनिवार के दिन माता काली की तस्वीर या मूर्ति के सामने एक सरसों के तेल का दीवा प्रज्वलित करना है। समय होगा शाम सात से लेकर नौ बजे के बीच में। और आपने वो दीवा प्रज्वलित करने के बाद ग्यारह ग्यारह इलायची, ना दस ना बारह, ग्यारह ग्यारह इलायची आप माता जी के चरणों में रखकर आप या तो ये बोल सकते हैं जय मां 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 जय मां, या जयंती मंगला काली भद्र काली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा शब्दा नमस्तुते। जय मां जय मां जय मां। चाहे तो आप जय मां बोलिए, चाहे आप इस मंत्र को बोलिए। तो आपने करना क्या है, तकरीबन आपने बीस मिनट बीस मिनट आपने माता जी के चरणों में बैठकर जो ग्यारह इलायची रखी हैं और जो दीवा आपने प्रज्वलित कर रखा है सरसों के तेल का, तो आप करेंगे क्या, अगल दीवा को जलने दीजिए, जो ज्वल हो रहा है ज्वल होने दीजिए। जब दीवा शांत हो जाए घंटे में, दो घंटे में, उसके बाद वो ग्यारह इलायची को आप, जैसे कि आप धन को संभाल के रखते हैं, उन ग्यारह इलायची को क्या काम आएंगी सुनिए। पहला उपाय, अगर आपको लगता है कि परिवार में किसी ने किसी पे कुछ करा रखा है या चौराहे पे गलत पैर पड़ गया और किसी को रात को बुरे बुरे सपने आते हैं, तो एक इलायची रात को जल में भिगोइए, गंगा जल में एक गिलास जल लेकर उसमें एक इलायची डाल दीजिए और अगले दिन प्रातः वो जल उस इंसान को पिला दीजिए जिस पर आपको लगता है कि शायद इसके ऊपर किसी ने कुछ करा धरा रखा है, तो निश्चित रूप से उसका वो किया धरा मिट जाएगा। दूसरा उपाय, अगर आपको लगता है कि कोई बीमार चल रहा है परिवार में, तो एक इलायची उसको प्रसाद रूप में दे दीजिएगा, उसका रस चूसता रहेगा, धीरे धीरे उसका कलेश कट जाएगा। नंबर तीन, अगर लगता है कि ऑफिस में जाने पर किसी से तनावपूर्ण वातावरण बन जाता है, तो एक इलायची वहां पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अहित किसी का नहीं है, भला ही भला है। और चौथा उपाय मैं बता रहा हूं कि परिवार में लगता है कोई बीमार है और कभी ना कभी कुछ हो जाता है, तो उसका जल, जल में आपने इलायची रात भर डुबोकर अगले दिन उस जल को आप बिखेर दीजिएगा, परिवार के अंदर शांति हो जाएगी। और ये पांच आपने करना है, पांच शनिवार आपने करना है। अब मैं आपको मेन उपाय बताता हूं कि इस इलायची को किसी भी काम में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि हम चमत्कारिक समाधान जो दे रहे हैं सबका भला चाहते हैं और सबका भला होगा भी। तो जो पांचवा उपाय है, अगर आपको लगता है कि कोई बीमार है तो आप ये उसको उपहार स्वरूप भी दे सकते हैं, प्रभु की कृपा से उसकी बीमारी कट जाएगी। तो मेरे साथ बोलिए, हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव।